नमस्कार, आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं Hydroponics तकनीक पर। आप जानते हो कि लगातार जनसंख्या बढ़ती जा रही है और भूमि की पूर्ति स्थिर है, इसलिए फूड ग्रेन्स की मांग, वेजिटेबल्स की मांग और फ्रूट्स की मांग बढ़ती हुई जनसंख्या द्वारा किया जा रहा है। और इस मांग को पूरा करने के लिए अब एग्रीकल्चर सेक्टर में कुछ नई तकनीक का प्रयोग करना अनिवार्य हो जाता है ताकि इन आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके। कुछ विकसित राष्ट्रों की अगर हम बात करते हैं, जैसे जापान, जहां पर भूमि उपलब्ध नहीं है, उनको भी फूड ग्रेन्स, वेजिटेबल और फ्रूट्स की आवश्यकता पड़ती है, तो वो किस तकनीक के माध्यम से इनका उत्पादन करते हैं, आज हम इसी पर चर्चा करने जा रहे हैं, इसी पर बात करने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं कि Hydroponics तकनीक क्या है। तो इसके पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड आपके जो भी कमेंट हो उनको जरूर हमें कमेंट करते रहिए ताकि हम आपको उन प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी देते रहें। सबसे पहले बात करते हैं कि अगर Hydroponics Farming क्या होती है, तो Hydroponics Farming को हम लोग जलीय खेती के नाम से जानते हैं। अर्थात जल के द्वारा जो खेती की जाती है उस खेती को हम लोग Hydroponics Farming के नाम से जानते हैं। इसके अंतर्गत हम आवश्यक पोषक तत्वों को जल के माध्यम से पौधे तक पहुंचाते हैं और इसमें भूमि की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि भूमि भी जो हमारे पास पोषक तत्व है उसके लिए एक माध्यम है और उस भूमि में वो पोषक तत्व मिले होते हैं जिसके माध्यम से जिसके जिसको एक पेड़ या एक आपके पास प्लांट्स ग्रहण करता है। तो इसके अंतर्गत सारे पोषक तत्वों को जल के माध्यम से, पाइप के माध्यम से पहुंचाया जाता है। इस कृषि को करने के लिए मिट्टी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, बल्कि पानी के माध्यम से इस खेती को संपादित किया जाता है। इसमें पानी के साथ ही पौधों को खनिज पोषक तत्व जो बहुत आवश्यक है उनको दिया जाता है और आप इन्हें मिनरल्स, न्यूट्रिशंस कह सकते हो। एक पौधे को बढ़ने के लिए सूर्य का प्रकाश, न्यूट्रिशन की आवश्यकता पड़ती है। That is very essential. आपके पास यह है कि अगर एक पेड़ को सूर्य का प्रकाश आवश्यक होता है और न्यूट्रिशन यानी पोषक तत्व आवश्यकता होते हैं, तो यदि हम उनको जल के माध्यम से पहुंचा दें तो वो पेड़ ग्रो कर सकता है। अगर पौधे को उपयुक्त मात्रा में ये चीजें Soil Less Farming को छत पर किसी जगह पे किया जा सकता है, तो इस तकनीक के माध्यम से बिना मिट्टी के हम इस खेती को अपने छत में, खाली बोतलों में, खाली पाइप्स में, टायर में भी कर सकते हैं।
अगर हम आसान भाषा में कहें तो Hydroponics तकनीक में मिट्टी की जरूरत नहीं होती है। पौधे के लिए सभी आवश्यक खनिज और उर्वरक पानी के माध्यम से दी जाती है और फसल के उत्पादन के लिए सिर्फ तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। पहला इसमें पानी, दूसरा पोषक तत्व और तीसरा सूर्य का प्रकाश, जिससे वो रिएक्शन करता है। यदि ये तीन चीजें हमें बिना मिट्टी के उपलब्ध कर दें तो पौधे फल फूल सकते हैं। इसी को Hydroponics तकनीक कहा जाता है। इस तकनीक में मिट्टी के बगैर जलवायु को नियंत्रित करके खेती की जाती है। Hydroponics खेती में केवल पानी या पानी के साथ बालू और कंकड़ में भी पौधे उगाए जा सकते हैं। इस तकनीक में प्लास्टिक के पाइप, आप इसमें चित्र में देख सकते हैं कि एक ये प्लास्टिक का पाइप है और इस पाइप में क्या किया गया है कि आप क्या कहते हैं इन प्लांट्स को रखा गया है और इन प्लांट्स में पाइप में जो जल है इसमें पोषक तत्वों के माध्यम से इस जल को गुजारा जाता है और ये प्लांट्स को ये चीजें मिलती रहती हैं। ठीक है, तो जैसे कोको पिट कहा जाता है, इस कोको पिट को दूर बैठे कहीं से भी कंट्रोल किया जा सकता है। आप एक तरफ से पानी सप्लाई करते जाइए, सारे प्लांट्स में पानी पहुंचता चला जाएगा। हाइड्रो हाई, Hydroponics विधि का महत्व क्या है? तो बढ़ती आबादी और खेती के लिए कम पड़ती जमीन को देखते हुए Hydroponics तकनीक बहुत ही कारगर है। ऊंची इमारत की छत पर भी इस विधि से खेती की जा सकती है और शहरवासी की लगातार अर्बनाइजेशन होता जा रहा है, कंक्रीट फॉरेस्ट बनते चले जा रहे हैं। आप देखे होंगे शहरों में भी टाइल्स लग जा रहे हैं रोड के किनारे, जिसके परिणाम स्वरूप आप कहीं पर खाली स्थान नहीं देख सकते हो और इंसान को डेली कुछ ना कुछ ताजे फल फ्रूट्स या आपके पास कुछ साग सब्जी चाहिए होता तो आप Hydroponics मेथड के माध्यम से आप अपने बालकनी में, टेरिस में भी इसे उगा सकते हैं। अभी तक Hydroponics तकनीक फ्रांस, यूरोपीय देश में सबसे अधिक प्रचलित है। भारत में नई दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर जैसे शहरों में इस मॉडल को बहुत तेजी से उपयोग किया जा रहा है। Hydroponics तकनीक से उगाई जाने वाली सब्जियां कौन-कौन सी होती हैं? इसके अंतर्गत आप देखिए धनिया, टमाटर, पालक, खीरा, करेला, गुलाब, मिर्च इत्यादि का उत्पादन किया जा रहा है। Hydroponics तकनीक कैसे की जाती है? तो हाइड्रोपोनिक तकनीक में पाइप का प्रयोग किया जाता है और पाइप का प्रयोग करके पौधे को उगाया जाता है। पाइप में कई छेद बने होते हैं और जिनमें पौधे लगाए जाते हैं और इन्हीं पाइप के माध्यम से पौधे पोषक तत्वों को ग्रहण करते हैं।
Hydroponics तकनीक में पोषक तत्व कहाँ से आते हैं? तो आपके मन में यह सवाल होगा कि पौधे के लिए तो केवल मिट्टी ही में ही पोषक तत्व मिलते हैं, तो इसके अंतर्गत जब आप जलीय खेती करोगे तो पोषक तत्व कहाँ से आएँगे? तो आपको बता दें कि ये सभी पोषक तत्वों को पानी में घोल दिया जाता है। जो मिट्टी में पोषक तत्व होते हैं उनको पानी में घोल दिया जाता है और पानी को सप्लाई कर दिया जाता है और पौधे उस पानी से अपने पोषक तत्वों को लेते रहते हैं। इसमें क्या-क्या पोषक तत्व होते हैं? जैसे phosphorus, nitrogen, potash, zinc, sulphur, magnesium, calcium, iron आदि कई पोषक तत्वों और खनिज पदार्थों को एक निश्चित मात्रा में मिला करके घोल तैयार किया जाता है और इस घोल को निर्धारित किए गए समय के अंतराल पर पानी में मिलाया जाता है, जिससे पौधे को सभी पोषक तत्व समय-समय पर मिलते रहे। तो इस प्रकार से जो आवश्यक पोषक तत्व हैं उसको जल में मिला करके पाइप के माध्यम से पौधे तक सप्लाई की जाती है और पौधा उसी में ग्रो करता चला जाता है। Hydroponics तकनीक के फायदे क्या हैं? What is the benefit from this methods या फ़ार्मिंग मेथड्स? तो इस तकनीक से बिना मिट्टी के भी खेती की जा सकती है। आपने देखा होगा कंक्रीट में, आपने देखा होगा कि कितने फ्लोर्स होते हैं इस समय शहरों में और वहाँ पर टेरिस आपके पास होता है बट मिट्टी अवेलेबल नहीं होती और सबको गार्डन की आवश्यकता होती है, तो आप वहाँ पर इस तकनीक से आप पौधों को उगा सकते हो, आवश्यक आप सब्जियों को उगा सकते हो जैसे धनिया है, टमाटर है इत्यादि। पानी से पौधे को सीधा पोषण मिलता रहता है, इसलिए आपका जो पोषक तत्व युक्त इसके अंतर्गत फ्रूट्स आपको मिलेगा। मिट्टी इस्तेमाल ना होने से खरपतवार इसमें नहीं होते हैं। इस तकनीक में पौधे 25 से 30 परसेंट तेजी से वृद्धि करते हैं। That is very important point. सब्जी में स्वाद पोषण ज्यादा पाया जाता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपके मन में एक दुविधा थी कि इससे जो उत्पादित आपके पास उत्पाद होगा या आपके पास फूड ग्रेन्स या आपके पास वेजिटेबल्स होंगे वो कैसा होगा, तो दैट is पोषण युक्त होगा और ज्यादा पोषण युक्त। इससे मिट्टी को प्रदूषण से बचाया जा सकता है, सॉइल पॉल्यूशन से भी आप बचा सकते हो। इससे घरों के छतों पर भी खेती की जा सकती है जो आजकल बहुत ज्यादा कल्चर में आ चुका है और लोग इसको पसंद भी कर रहे हैं। शहरों के लिहाज से यह तकनीक काफी उपयुक्त मानी जा रही है। और आपने देखा होगा आजकल तो लोग मनी प्लांट जैसे बेल को जो एक कहते हैं सजावटी पुष्प, जिस सजावटी पौधे के रूप में घरों में रखा जाता है और अन्य पौधों को भी घर घरों में रखते हैं और इस मेथड के माध्यम से ही उनको जीवित रखा जा रहा है। हाइड्रोपोनिक खेती के लिए क्या जरूरी बातें हैं, अगर आप करना चाहते हो तो ये कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य हैं, इनको याद रखना होगा। पहले हाइड्रो हाइड्रोपोनिक तकनीक में मिट्टी का इस्तेमाल ना होने के कारण आपको सारे पोषक तत्व पौधे को तरल रूप में पहुँचाने होंगे, लिक्विड फॉर्म में देने होंगे।
इस टेक्निक से खेती करने से पौधे मिट्टी से संबंधित बीमारियाँ और अन्य प्रकार के प्रकोप से बच जाते हैं, ठीक है, जिसके कारण उत्पादन अच्छी क्वालिटी का होता है और सब्जी तैयार होती है। उत्पाद बहुत ही आकर्षक, स्वच्छ और गुणवत्ता परक होते हैं। इस खेती को आप ऐसी ज़मीन पर या स्थान पर कर सकते हैं जिसका इस्तेमाल खेती करने या किसी अन्य प्रयोजन के लिए ना किया जा रहा हो। आपने देखा होगा बंजर ज़मीन है, लोग कहते हैं इसमें खेती नहीं हो सकती, आप इस मेथड के माध्यम से वहाँ पर भी खेती कर सकते हैं। अथवा जिस स्थान पर मिट्टी में फ़सल मृदा जनित रोगों के कारण खराब हो जाती है, वहाँ पर भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप Hydroponics उर्वरक बाज़ार से खरीदते हैं तो थोड़ा महँगा होगा, क्योंकि उसमें सारे पोषक तत्व मिले होते हैं। इसलिए आप जैविक खेती के लिए घर पर ही जैविक उर्वरक तैयार करें। पौधे को विशुद्ध रासायनिक पदार्थों, केमिकल सब्सटेंस से को उनकी किस्म और अवस्था के अनुसार घोल के रूप में दी, दिया जा सकता है। पीएच मान 5.8 से 6.5 के बीच और EC 2 के लगभग होना चाहिए, तभी पौधों का विकास सही से होगा। इस पद्धति से उत्पादित सब्ज़ियाँ अच्छी गुणवत्ता के कारण अन्य की अपेक्षा महँगे दामों पर भी बिकती हैं। तो आज हमने देखा कि Hydroponics यानी जलीय खेती क्या होती है और ये कैसे लाभकारी है। तो बदलते विश्व परिदृश्य में आप जानते हो कि लगातार जनसंख्या बढ़ती जा रही है, जो हमारी खेती योग्य भूमि है उस पर भी लोग अपना निवास स्थान बनाते जा रहे हैं, फैक्ट्रियाँ लगाते जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारी जो खेती की जमीन है वो कम होती चली जा रही है और लोगों की आवश्यकताएँ, क्योंकि ये बेसिक नीड्स से बढ़ती जा रही है, तो इस प्रकार की तकनीक का फ्यूचर बहुत ही उज्जवल है और इससे हम अपनी जनसंख्या को एक पोषण युक्त खाद्य पदार्थ प्रोवाइड करा सकते हैं। This is the references site from the various Google sites. So much thank you.